एक व्यक्ति 480 रुपया में दो घड़ियां खरीदता है। एक व्यक्ति है जो 480 रुपया दुकानदार को देता है तो बदले में उसे दो घड़ी देता है, ठीक है, दो घड़ी उसे देता है। वह एक घड़ी को 15%, अब देखिए दुकानदार की बात कर रहा है, वो एक जो पहला जो घड़ी दिया है और ये दूसरा घड़ी, ठीक है, दो घड़ी दे रहा, तो पहला घड़ी को 15% हानि पे, यानी कि 15% हानि पे दिया तो क्या हो जाएगा 85%, ठीक है। और दूसरी घड़ी को 19%, यानी कि 19% लाभ हो रहा था, 100 में जुड़ जाएगा 19, तो ये हो जाएगा 119, 19% लाभ पर बेचता है उस। तो अब देखिए यहाँ पे रेशियो है तो रेशियो में ये आपस में कट जाता है, ये 17 से कट जाएगा, 17 पच्चीस पचासी और 17 सते उन्नीस से हो जाता है, ठीक है। उसने दोनों घड़ियां एक समान मूल्य पर बेची तो दोनों घड़ियों का क्रय मूल्य क्या होगा। पहला का आप क्रय मूल्य देखिए निकाल लीजिए, टोटल दाम यहाँ पे कितना है, कितना का पेमेंट किया तो 480 रुपया का, यहाँ पे कितना है टोटल तो ये है 12। पहला का क्रय मूल्य निकालना है तो 5 से गुना कीजिए, दूसरा का क्रय मूल्य निकालना है तो आप 7 से गुना कीजिए, पर सते होता है बारह चौक अड़तालीस होता है, 40 बार में कट जाएगा। 5 से जब गुना कीजिएगा तो ये हो जाएगा 207 से गुना कीजिएगा तो ये हो जाएगा 280, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा 280 और 200। बहुत ही सिंपल है, ऑप्शन नंबर इसका ये हो जाएगा। दी गई संख्याओं का माध्य और माध्यिका का अंतर निकालना। दोस्तों यहाँ पे अंतर नहीं लिखा हुआ है, लेकिन आपको इस क्वेश्चन में अंतर निकालना है। तो माध्य किसे बोलते हैं, तो औसत को ही माध्य बोला जाता है, औसत जिसे इंग्लिश में हम लोग एवरेज बोलते हैं। तो इसका फॉर्मूला क्या होती है कि टोटल संख्या को, जैसे कि जो जो संख्या दिया हुआ है सभी को आप जोड़ दें, यानी कि टोटल का योग और टोटल संख्याओं का संख्या, जितना भी संख्या होगा, जैसे 1 2 3 4 5 6 7 8, तो 8 आप नीचे लिख दीजिएगा तो ये संख्या नीचे लिखाता है। तो सभी को आप जब ऐड कीजिएगा तो ये ऐड करने के बाद आ जाता है 75 बटा एट, और जब इसे भाग कीजिएगा तो ये हो जाएगा 9.375। औसत निकल के आ गया 9.375। अब निकालना है आपको माध्यिका। तो माध्यिका निकालने के लिए सबसे पहले इसे आप आरोही क्रम में लिख लें। आरोही का मतलब क्या होता है कि बढ़ते हुए क्रम में, बढ़ते हुए मतलब कि जैसे कि दो, दो के बाद तीन, तीन के बाद चार, ऐसे लिखना है। तो सबसे छोटी संख्या आपको यहाँ पे दो दिख रहा है तो पहले दो लिखिए, फिर इसके बाद सबसे छो इसके दो के बाद यहाँ पे कौन सी संख्या है छोटी में, तो पाँच है, ठीक है। इस तरह से पहले आपको सजा लेना है। तो फिर सिक्स हो जाएगा, इसके बाद एट, नाइन, बारह, है ना, पंद्रह, फिर हो जाएगा अठारह।
अब क्या करना है कि एक दो तीन, इधर से आप गिनते हैं तीन, तो इधर से भी गिनना पड़ेगा आपको तीन, एक दो तीन। अब दोस्तों अगर हम चार गिनते हैं तो इधर से चार हो जाता है, चार अंक गिन लेते हैं हम, इधर से तीन ही अंक गिन लेते हैं, लेकिन इक्वली गिनना है दोनों तरफ से, ये नियम है माध्यिका का। तो अगर हम तीन, इधर तीन हो जाता है, इधर चार हो जाता तो ये गलत हो जाएगा। आप इधर से तीन गिने तो इधर से भी आपको तीन ही गिनना पड़ेगा। तो बीच वाली संख्या आ जाती है आठ और नौ। अगर एक संख्या यहाँ पे और आता जैसे नाइन रहता, तब आपको क्या गिनना था, जैसे एक दो तीन चार, तो ये चार हो जाता, तो इधर से भी चार बार गिनना पड़ता, तो बीच वाली संख्या यहाँ पे नाइन हो जाता है। तो नाइन को टू से भागा दे दीजिएगा तो ये हो जाएगा फोर पॉइंट फाइव, ये माध्यिका हो जाती है। लेकिन यहाँ पे एक संख्या कम है तो तीन इधर से गिनना है और तीन आपको इधर से गिनना है, ठीक है। तो बीच वाली संख्या हो जाती है आठ और नौ। तो जब ऐसी संख्या आ जाएगी तो आपको क्या करना है, दोनों को ऐड कर लेना है, आठ और नौ को ऐड कर लेना है और डिवाइड कर देना है टू से। तो आठ और नौ को ऐड करने से ये हो जाएगा सत्रह बटा दो, और जब भाग कीजिएगा तो ये हो जाएगा एट पॉइंट फाइव। दोनों का अंतर पूछा गया है तो अंतर निकालने के लिए दोनों को आप आपस में घटा दें, ठीक है। तो घटाने के बाद आ जाएगा आपका जीरो पॉइंट आठ सौ पचहत्तर, इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी नंबर। एक हजार की राशि है जो तारा, तमन्ना और टीना के बीच चार रेशियो फाइव रेशियो सिक्स के रेशियो में बांटा जाता है। तो तारा और टीना के बीच की अंतर कितना होगा, बीच की राशियों का अंतर कितना होगा। तारा और टीना की अंतर पूछा गया आपसे, तो यहाँ पे अंतर कितना है, छह में से चार जाएगा तो दो। टोटल धन कितना है यहाँ पे, तो टोटल धन है एक हजार। यहाँ पे टोटल कितना हो गया, तो चार पाँच छः, ये हो जाएगा पंद्रह। अंतर पूछा गया है तो अंतर यहाँ पे दो निकल के आया है। तो ये कीजिएगा तो दो हजार बटा हो जाएगा पंद्रह। जब इसे आप सॉल्व कीजिएगा तो एक सौ तैतीस पॉइंट तैतीस आता है, इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। यदि दो पुरुष अथवा तीन महिलाएं किसी कार्य को तीस दिन में पूरा कर सकती है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बिल्कुल समझने वाला क्वेश्चन है, अगर नहीं समझिएगा तो नहीं बनेगा आपसे। दो पुरुष है और तीन महिलाएं हैं, किसी काम को तीस दिन में करता है, यानी कहने का मतलब है कि अगर हम दो पुरुष को एक दीवार गिराने के लिए देते हैं, ठीक है, एक दीवार है जिसे हम बोलें कि तुमको गिराना है, तो वो दो पुरुष मिलके ये तीस दिन में वो दीवार गिरा देता है। और सेम उसी दीवार को अगर हम गिराने के लिए कहते हैं तो तीन महिला की जरूरत पड़ता है और ये तीस दिन में गिराता है, यानी कि दोनों बराबर हो जाएगा, ठीक है। अगर दो पुरुष से अगर गिराते तो वो तीस दिन का समय लगता है, लेकिन यहाँ पे आदमी दो लग रहा है। अगर उसी दीवार को हम गिराने के लिए महिला को कह रहे हैं तो वो तीन महिला का समय, तीन महिला लगता है वहाँ पे और तीस दिन में गिराता है, यानी कि दो पुरुष से गिरा या महिला गिरा समय इतना ही लगेगा, इसलिए दोनों बराबर हो गया।
ठीक है, अब करो दो पुरुष अथवा तीन महिला किसी कार्य को तीस दिन में पूरा कर सकता है, यानी कि हम दो पुरुष से अगर किसी से काम करवाएं तो वो तीस दिन में कर देगा। अगर हम इसी काम को महिला से कराते हैं तो दोनों बराबर हो जाएगा, वो भी तीस दिन में कर देता है। तो हम किसी एक को लेंगे क्योंकि दोनों बराबर है, तो तीन हम यहाँ पे महिला ले लेते हैं, तीन महिला किसी काम को तीस दिन में करता है। अब आगे बोला कि छह पुरुष और एक महिला, और का मतलब प्लस हो जाता है, तो छह पुरुष और का मतलब प्लस एक महिला उसी काम को कितना दिन में करेगा। जैसे कि एक दीवार है जिसे हम गिराने के लिए बोल रहे हैं तो दो पुरुष मिलकर तीस दिन में गिरा रहा है। अब हम क्या कर रहे हैं कि छह को आदमी को लाए हैं, ठीक है, छह को पुरुष को लाए हैं और एक महिला को लाए हैं। अब देखते हैं कि ये सात आदमी मिलके जिसमें छह पुरुष है एक महिला, ये कितना दिन में दीवार गिराता है। अब ये हमको देखना है। तो अब क्या करना है, इसे बराबर कर दीजिए क्योंकि इतना बराबर इतना कितने दिन में पूरा करने में सक्षम होगा। अगर हम इसमें दो से गुना करते हैं तो दोनों तरफ दो से गुना हो जाएगा। ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे छह पुरुष है तो छह पुरुष बनाने के लिए तो दोनों तरफ हम दो से गुना कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। नहीं, तीन से आप गुना कीजिए तभी छः बनेगा। तीन से गुना कर दिए तो तीन दूनी ये हो जाएगा छः पुरुष और ये हो जाएगा इधर नौ महिला, यानी कि छः पुरुष बराबर नौ महिला हो गया। ये आगे सॉल्यूशन में मदद करेगा हमें। देखिए यहाँ पे तीन महिला है तो तीन महिला को हम यहाँ पे रहने देते हैं, या फिर आप आपस में गुना कर दीजिए तो ये हो जाएगा नब्बे, ठीक है। और ये छः पुरुष बराबर कितना महिला है, नौ महिला है, तो यहाँ पे नौ महिला कर दीजिए तो नौ महिला, क्योंकि पुरुष महिला जुटेगा नहीं, सेम जाति में जुटता है, तो यहाँ पे पुरुष है महिला है तो इसे आप महिला बना लें, तो ये नौ महिला प्लस वन महिला, यानी कि इसे जब जोड़िएगा तो ये हो जाएगा दस इंटू यक्स। यक्स क्या है, दिनों की संख्या हमको निकालना है कि कितना दिन में कर रहा है। अब यक्स बराबर ये दस इधर चला आएगा तो नब्बे बटा हो जाएगा दस, यानी कि ये मात्र नौ दिन में छः पुरुष और एक महिला ये काम को खत्म कर देगा। इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी नंबर, ठीक है। यदि sine A plus sine square A बराबर वन है तो कॉस के power four A plus cos square A का मान क्या होगा। ठीक है, समझना है क्या दिया हुआ है, साइन ए बराबर साइन स्क्वायर ए बराबर वन है, है ना, इतना ही तो दिया हुआ है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे प्लस है, साइन स्क्वायर ए क्यों हम उस तरफ ले चल जाते हैं तो ये माइनस में आ जाएगा, sine A one minus sine square A. अब one minus sine square A का फार्मूला होता है, इतना बराबर होता है कॉस स्क्वायर ए, यानी कि अब हो गया, हम कह सकते हैं कि साइन ए बराबर कॉस स्क्वायर ए है ना, बोल सकते हैं कि नहीं, बोल सकते हैं आराम से, कोई दिक्कत नहीं है।
अब देखिए क्या होगा, हम दोनों तरफ वर्ग कर देते हैं यानी कि स्क्वायर कर देते हैं, तो ये क्या हो जाएगा साइन स्क्वायर ए, यहाँ पे टू तो पहले से है तो ये हो जाएगा कॉस फोर ए, ठीक है। अब साइन स्क्वायर ए का एक और फार्मूला होता है, तो साइन, साइन स्क्वायर ए के बराबर होता है one minus cos square A. ये सभी का फार्मूला आपको दिमाग में रखना पड़ेगा, तब आसानी से आप सॉल्व कर सकते हैं इस टाइप का प्रश्न, क्योंकि इसमें ज़्यादा ट्रिक नहीं होता है। ट्रिक रहता तो हम ट्रिक बता देते हैं आपको। अब क्या करना है कि ये माइनस में है तो इसको हम उस तरफ ले चल जाते हैं, तो ये हो जाएगा वन बराबर माइनस में उस तरफ ले जाएंगे हम, तो ये हो जाएगा cos four A plus cos square A, इतना कॉस फोर ए जो हमारा क्वेश्चन में पूछा गया है कि cos four A plus cos square A बराबर कितना आ गया, तो वन निकल के आ गया, तो इस क्वेश्चन का आंसर ए नंबर हो जाएगा। Three x square plus a x plus four x minus eight से भागा देना, यानी कि इतनी संख्या में यक्स माइनस आठ से जब भागा दीजिएगा तब ए का मान क्या होगा। ये पूर्ण विभाजित है, देखिए बोला गया यक्स माइनस आठ से जब भागा देते हैं तो ये पूर्ण रूप से कट जाता है। जब ऐसा बोला जाएगा तो यक्स माइनस एट बराबर आप जीरो ले लीजिए और यक्स बराबर क्या हो जाएगा आठ, जब माइनस के साथ उधर जाएगा तो प्लस में आ जाएगा, और यक्स का मान आप सभी जगह रख दें, यानी कि ये हो जाएगा थ्री इंटू आठ के स्क्वायर हो जाएगा, यक्स का स्क्वायर है तो आठ स्क्वायर प्लस ए, ए का मान निकालना है आठ प्लस ये हो जाएगा चार, आठ का आप स्क्वायर कीजिएगा तो ये हो जाएगा चौंसठ, और चौंसठ में आप तीन से गुना कीजिएगा तो ये हो जाएगा एक सौ बानवे प्लस आठ ए प्लस चार बराबर ये जीरो आप रख सकते हैं। चार और एक सौ बानवे को आप ऐड कीजिएगा तो ये हो जाएगा एक सौ छियानवे, तो ये और एक सौ छियानवे प्लस एट ए बराबर जीरो, एक सौ छियानवे उधर जाएगा तो माइनस में आ जाएगा और आठ से आप भागा दे देंगे, जैसे कि ये हो जाएगा ए बराबर माइनस एक सौ छियानवे, और देखिए हम पूरी तरह से बता देते हैं आपको, कंफ्यूजन नहीं होना, आठ ए बराबर माइनस एक सौ छियानवे, ठीक है। अब क्या करना है, आठ को उस तरफ ले आइए तो ये आ जाएगा ए बराबर माइनस वन नाइन सिक्स, एक सौ उन्नीस बराबर आठ। जब इसे डिवाइड कीजिएगा तो ये हो जाएगा माइनस के साथ आ जाएगा चौबीस पॉइंट फाइव, इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर। देखिए ये बोर्ड मास का है क्वेश्चन दिया हुआ है, पंद्रह माइनस ब्रैकेट अठारह माइनस और पैंतीस में पाँच से भागा दिया जा रहा है, तो आप इसे ऐसे भी लिख सकते हैं बटा पाँच ये हो जाएगा। तो बोर्ड मास का नियम के अनुसार ब्रैकेट का काम पहले होगा, इसके बाद फिर भाग का काम होता है। तो ये पैंतीस अब भाग पैंतीस भागा पाँच था, इसे काटिएगा तो ये सात हो जाएगा। ये माइनस में है, ये माइनस में है, तो अठारह और सात को दोनों को आप ऐड कर दीजिएगा, तो ऐड करने पर क्या आता है, ये पच्चीस आता है, तो ये माइनस के साथ पच्चीस लिखा जाएगा।
और ये माइनस यहाँ पे है, माइनस यहाँ, तो जब गुना होगा तो ये प्लस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा माइनस प्लस पच्चीस। और जब ये माइनस प्लस घट जाएगा तो जब इसे आप घटाइएगा तो क्या लिखाएगा, पाँच में से पाँच जाएगा तो जीरो और एक, ये माइनस दस आ जाएगा इसका आंसर। सॉरी माइनस नहीं आएगा, प्लस आएगा, क्योंकि बड़ी संख्या के साथ प्लस है, तो ये प्लस दस हो जाएगा। आंसर बी नंबर होगा। चौदह बयालीस सतहत्तर का लघुत्तम समवर्तक यानी कि एलसीएम निकालना है। तो एलसीएम तो आपको निकालने के लिए आता ही होगा, लेकिन हम ट्रिक के माध्यम से आपको बता रहे हैं। जैसे है चौदह, तो चौदह को क्या आप सात इंटू टू लिख सकते हैं, सात दूनी चौदह आप आराम से लिख सकते हैं। ये है बयालीस, यानी कि जितनी आप कम संख्या से तोड़ सकते हैं, जितना कम संख्या में टूटता है आप उसे तोड़ दें। तो बयालीस को आप लिख सकते हैं seven into two into three, ठीक है, यानी कि ये हो जाएगा, सब गुना कीजिएगा तो बयालीस हो जाएगा। सतहत्तर को आप सबसे कम संख्या में ग्यारह इंटू सेवन तोड़ सकते हैं। अब क्या करना है कि एक एक संख्या को लिखना है, जैसे सेवन और टू है तो आप सेवन इंटू टू लिख लीजिए। सेवन तो हम यहाँ पहले से लिख लिए, टू भी लिख लिए, तो यहाँ पे सेवन टू को नहीं लिखना है, सिर्फ थ्री बचा हुआ है तो आपको थ्री लिख लेना है। अब देखिए क्या करना है, सेवन यहाँ पे लिखा गया है तो सेवन आपको नहीं लिखना है, ग्यारह नहीं लिखा है तो ग्यारह आपको लिख देना है। जब सभी को आपस में आप गुना कीजिएगा तो ये हो जाएगा सात दूनी चौदह, चौथिया ये बयालीस इंटू ग्यारह, जब गुना कीजिएगा तो ये हो जाएगा टू सिक्स फोर, चार सौ बासठ इसका आंसर हो जाएगा। ट्रिक के माध्यम से बहुत ही आसानी से आप निकाल सकते हैं।